हालो फ्रेंड मेरा नाम है मरीनल गोश और मेरा यट्यूब चैनल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपको दिखाएंगे अगर आप LIC Premium ऑनलाइन में पेमेंट किया है और आपको LIC Premium पेमेंट रिसिप नहीं मिल रहा है सबसे पहले हमको कोई भी एक ब्राउजर से गूगल पे जाना परेगा गूगल पे चला जाएंगे तो नीचे हमको साज बार दिखेगा वही साज बार में जाना परेगा साजबार में जाके हमको लिखना परेगा LICI तो हम क्या करेंगे साजबार में जाके लिख देंगे LICI LICI लिख के enter करने से पहला वाला जो link इधर आ जाएगा ओई link पे जाना परेगा तो देखिए इधर पहला वाला जो link दिख रहा है LIC India.in ओई लिंक पे क्लिक कर देंगे तो Life Insurance Corporation of India का Official Website Open हो जाएगा तो हम क्या करेंगे पैलावाला लिंक पे क्लिक कर देंगे तो देखिए इधर Life Insurance Corporation of India का Official Website Open हो गया तिधर हमको थोराण नीचे आना परेगा नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको एक option मिल जाएगा Pay Premium Online option पर जाना परेगा Pay Premium Online के अंदर पहला बाला जो option दिखेगा Pay Direct Without Login option पर क्लिक करना परेगा तो हम क्या करेंगे pay direct without login option पे क्लिक कर देंगे pay direct option पे क्लिक कर देंगे तो pay direct का page open हो जाएगा तो देखी इधर pay direct का page open हो गया इधर हमको right side में एक option मिल जाएगा view or download receipt option पे क्लिक काना परेगा उधर click कर देंगे तो view or download receipt का page open हो जाएगा तो हम क्या करेंगे view और download receipt option पे click कर देंगे तो देखिए इधर हमको दिख रहा है view और download receipt complete transaction only तो इधर हमको कुछ basic details डालना परेगा सबसे पहले policy number डालना परेगा उसके बाद date of transaction डालना परेगा यानि कब transaction हुआ है वोई date हमको डालना परेगा उसके बाद transaction type select करना परेगा इधर हमको बहुत सारे transaction type दिखेगा सबसे पहले renewal premium और revival दिखेगा उसके बाद advanced premium payment दिखेगा उसके बाद loan repayment दिखेगा उसके बाद loan interest payment दिखेगा तो हम renewal premium और revival करेंगे क्योंकि हम renewal premium का receipt डाउनलोड करना चाहते तो अभी हम क्या करेंगे पूरा fill up कर देंगे तो दिखी इधर हम पूरा fill up कर दिया सबसे पहले policy number डाल दिया उसके बाद date of transaction डाल दिया उसके बाद transaction टाइप पे renewal premium और revival कर दिया क्योंकि हम renewal premium का receipt डाउनलोड करेंगे तो अभी नीचे submit option दिखेगा वोई submit option पे क्लिक करना प premium payment receipt download हो جाएगा तो हम क्या करेंगे इधा जो receipt number दिख रही हुआ उसके उपर क्लिक कर देंगे तो देखी इधर receipt download हो गया तो इधर हमको receipt दिख रहा है अभी हम क्या कर सकते ये receipt को हम इधर से download करके save करके भी रख सकते या फिर हम इसको print भी कर सकते उपर में right side में मेरे को download और print का option दिखेगा तो ऐसे ही हम बहुत ही आसन तरीका से LIC premium payment receipt online में download कर सकते आई होप मेरा वीडियो अच्छा लगा तो like जरूर करना और बहुत सारे share करना और मेरे को comment करके बताना की कैसा लगा और मेरे चैनल में नए हो तो subscribe भी जरूर करना अचके लिए इतना ही फिर मिलेंगे कोई नए वीडियो के साथ जय हिंद